गुरु तुम हो ग्यानी ग्यान के ताता, मुरी गुरु वर को करके प्रडांगाउ में ध्याउ में सुब हशाँ, तु लग सांकर एक नाम, एक नाम प्रसारन पुन्यार्जक परिवार, जिन शरणम तीर्थधाम के परम संड्रक्षक, संगपती श्रिपदीप मामा, प्रतिभा मामी भोपाल अभी जो है, तो दो अनन्त को एक प्रजेंट जोड़ता है, उसको अनन्ता अनन्त बोलते हैं क्लियर हुआ, नहीं आरा समझें, क्योंकि फ्यूचर भी अनन्त है, और जो बीत गया, उबरतमान एक है, तो इधर का बीता हुआ अनन्त, और होने वाला अनन्त और एक बीच का, कितना हो गया? अनन्ता, अनन्ता, अनन्ता अनन्त किसे कहते हैं? यदि अनन्ता अनन्त बोल दिया तो तीनों टेंस आ गये, प्रजेंट, पास्ट, फ्यूचर समझें भी आरा, नहीं आरा, क्लियर हो रहा? भूत, भविश्यत, भरतमान, जहां तीनों जुड़ जाते हैं, उसको अनन्ता अ अनन्त कहते हैं, अब अरिहंत भगवान, कितने हो गए, भविश्य में कितने होंगे, वरतमान में, अरिहंत भगवान, का हैं? वरतमान में अरिहंत कोन? सीमंदर भगवान, विदे छेत्र में हमेशा मौजूद होते हैं, प्रजेंटेंस, यदि अपन बोलते हैं, नमो अरिह इतना बोलने मात्र से विदेचेत के तीठंकर की बंदना हो जाती है समझ में आ रहा है क्योंकि प्रिजेंट को ने सीमंधर सीमंधर स्वामी युग मंदर युग मंदर ना ये विदेचेत अब कई लड़कों कुछ समझ नहीं आ रहा होगा लोग रहा है कि विदेचेत्र क्या है धीड़े-धीड़े समझ आए अभी तो आप उपर-उपरकी बात समझ लोगेना तो अरहंत कितने हैं कि यदी आपने बुला अननतानंतारहंत तो कितने टेंस हो गए कौन-कौन से कौन-कौनसे कौनज नंसित परमेश्ठी हे तो कितने सिद्धों को नमस्कार हो गया प्रजेंट के भी पांश्ट के भी और फ्यूच्यार के भी समझ में हैं खिलियर हो गया तो अरहन्त कितने हैं कि सिद्ध कितने हैं आप कितने हो आप अपन भी वही हैं आत्मा अनादी काल से है और अनंत काल तक रहेगी लेकिन यहाँ अपन तुम जैसे लोगों की बात करने में समय बरवात करना है भगवान की बात करें तो कल्यान होगा तुमारी वास्ते तो कल्यान होना नहीं है पक्का है किलियर हुआ नहीं हुआ क्या किलियर हुआ जिनेंदर कौन? question question लिख लो answer घर में लिख लो जैन को नहीं तो वो लिख काई को दी जब लिख पाई नहीं तो पेन लाए हो घर से लाए वो बहुत अच्छे बच्चे हैं जो यहां से ले रहे वह भी बहुत अच्छे हैं नहीं चल रहा तो तुमारी किस्मत है पेला लिखोऊ जैन कोन दूसरा लिखो जैनी कोन तीसरा लिखो जिनेंदर कोन अंशर भी लिखाना है क्या कि लिख लोगे इते तो intelligent हो ना फिर जिनेंद कितनी परकार के लिखते जाओँ यह आयात रखने को लिखना है जिनेंद्र कितने प्रकार के दो प्रकार के कौन-कौन से अरिहन्त और सिद्ध अरिहन सिद्ध कितने हैं अन्तानन जिनेंद्र कितने हैं तो गई दो दिन की पढ़ाई किलियर कठिन लग रहा है बुलो इजी लग रहा है समझ में आ रहा है कुछ समझ में नहीं आ इसा कुछ हो पूछना है या आगे बढ़े क्लियर हो गया पक्का जो इंजिनेंडर की भक्ती करता है वो कहां नहीं जाता नरक और पशुगती में नहीं जाता क्लियर हो गया इतना सा करके यदि तुम नरकों से बच जाओ तो क्या प्रावलम पशुगती से बच जाओ तो क्या प्रावलम है अठानी रखा कि अगले जनम में गधे ही बनेंगे बोलो गधे बनने की साधना मत करो गणधर बनने की साधना करो क्या बनने की दो प्रशन और लिख लो मुनी महराज क्या करते हैं अरिहन सिद वनने की या जनेंदर वनने की साधना करते हैं श्रावक क्या करते हैं भावना भाते हैं क्लियर हो गया जिस दिन साधना करोगे उस दिन दिक्षा हो जाएगी बाकि उससे पहले फिर जो भी तुम कर रहे हो चाए पूजा कर रहे हो चाए अभिशेक कर रहे हो चाए स्वाध्याय कर रहे हो चाए आप माला फेर रहे हो यह सब भावना में जाएगा साधना में नहीं जाएगा क्योंकि साधे यतीति साधू जो साधना करता है वह साधू समझ में आ रहा तो जैसे तुम रोज मंदिर आए तुमने अभिशेक किया यह क्या हो गई तुमारी साधना या भावना क्या हो गई रात्री में भोजन काई की भावना अरिहन्त सिद बनने की कोई बोले रात्री में क्यों छोड़ा मुझे जिनेंडर बनना जैनी बनना है जैनी से क्या बनना है जिनेंडर आप जो कुछ भी करेंगे तसलक्षन के उपास किये इस साधना है या भावना ग्रस्त जो भी करेगा सब भावना है समझ में आरा साधू जो भी करेंगे वो सब क्या है एक ग्रस्त और साधू में अंतर समझ में आया कि नहीं आया हम एक टाइम खाते हैं यह हमारी क्या है आप परियूशन में एक टाइम खाते हैं याद की क्या हो गई भगवान बनने की जिनेंद्र बनने की तो स्रावक जो भी करेगा बुंठ सब किस में जाएगा कौन से खाते में भावना में नहीं आरा कि लिए रोड़ा साधना नहीं साधना ओगई तुम साधू बन जाओ गे साधना का सम्मद किस से है साधू से भावना का सम्मन किस से है स्रावक्स समझ में किलियर हुआ छोटी छोटी बातें समझ आ रही है कि नहीं आ रही है नहीं तो बोलो ए हम को आ के छोटे हम भी तो दस दस दिन उपास करते हैं हम भी तो सुरह कारण करते हैं महराज तो रोज आहार करते हैं उनका क्या है हमने तो एक महिने का उपास किया तुम हजार वर्स भी उपास कर लो तो भी साधना नहीं है वह केवल भावना समझ में आ रहा मुनी महराज रोज आहार भी करें तो वह उनकी क्या है क्योंकि ये हमारा मूलगुण है एक टाइम खाना तुम्हारा मूलगुण नहीं है समझे में आ रहे हैं अंतर समझो सादू में और ग्रस्त में तुम असयमी लोग जो कुछ भी करेंगे वो कौन से खाते में जाएंगे भावला केसलोंच भी कर लो तो भी वो आपकी कोई तुमको नमोस्तो बोलेगा क्यों क्यों यदि कोई स्रावग बोले मैं केसलोंच कर लेता हूँ तो कल उसको बोलोगे हे स्वामी नमोस्तो नमोस्तो अत्र बोलोगे क्या क्यों बचारा वो बाल तो उकाड़ रहा है तो तुमको बोला जाएगा कि महराज है। तुम एक बर्स भी उपास करो तो तुम्हारा जब पारणा होगा तो बोलेंगे हे स्वामी नमोस्तु बोलेंगे क्या ए माताजी बोलेंगे क्या नहीं इसका मतलब तुम्हारा सारा उपास बुरत किस में चला गया नमोस्तु और बंदामी किसको होती है साधना को समझे में आ रहा स्रावक के पास कोई साधना नहीं है कोई डाउट कोश्चन परश्न समझे आ गया जो डाउट था वो दूर हो गया साधू में और गरस्त में कितना अंतर है है तुम कुछ भी कर लो लोग तुमको नमोस्तु नहीं बोले बोलेंगे क्या क्यों नहीं बोलेंगे कितना भी तुम आत्मा की बाते कर लो कितना भी समयसार पढ़ लो किते भी शुद्धात्मा की अन्भूती कर लो लोग तुमको नमोस्तू नहीं बोलेंगे बोल दोगे क्या नहम्दबाद में साइद बोल देते हो जो साधना करता है वह साधू समझ में आ रहा तो जैसे तुम रोज मंदिर आए तुमने अभी शेक किया यह क्या हो गई तुमारी साधना या भावना क्या हो गई रात्री में भोजन काई की भावना अरिहंत सिद्ध बनने की कोई बोले रात्री में क्यों छोड़ा मुझे जिनेंडर बनना जैनी बनना है जैनी से क्या बनना है जिनेंडर आप जो कुछ भी करेंगे दसलक्षन के उपास किये कि साधना है या भावना ग्रस्त जो भी करेगा सब भावना है समझ में आ रहा साधू जो भी करेंगे वो सब क्या है एक ग्रस्त और साधू में अंतर समझ में आया कि नहीं आया हम एक टाइम नहीं एक टाइम खाते हैं यह हमारी क्या है आप परियुषण में एक टाइम खाते ही आप की क्या हो गई आप जिन्दगी भर भी एक टाइम खाओ तो भी वह साधना नहीं है वह क्या है क्या बनने की भगवान बनने की जिनेंद्र बनने की तो स्रावक जो भी कर दिनों और किलियेगा कुछ तसब किस्ति किसमें जाएगा कौन हे खाते में भाब cycling Android on कि ले रोर्य हो इंग है साधना नहीं साधना ओगई तुम साधू बन जाओगे साधना का संबंद किस्से है साधू से भावना का संबंद किस्से है स्रावक्स कमझ में किलियर हुआ कि छोटी-छोटी बातें समझ आ रहे हैं कि नहीं आ रहे हैं नहीं तो बोलो है हम को आके छोटे हम भी तो दस-दस दिन उपास करते हैं, हम भी तो सुरह कारण करते हैं, महराज तो रोज आहार करते हैं, उनका क्या है? हमने तो एक महिने का उपास किया, तुम हजार वर्स भी उपास कर लो, तो भी साधना नहीं है, वै केवल भावना, समझे में आ रहा? मुनी महराज रोज आहार भी करें, तो वै उनकी क्या है? क्योंकि ये हमारा मूलगुण है, एक टाइम खाना तुम्हारा मूलगुण नहीं है, समझे में आ रहा है? अंतर समझो, साधू में और गरस्त में, तुम असयमी लोग जो कुछ भी करेंगे, वो कौन से खाते में जाएंगे? भावला, केसलोंच भी कर लो, तो भी वो आपकी, कोई तुमको नमस्त बोलेगा? क्यों? ज़िए कोई स्रावग बोले, मैं केसलोंच कर लेता हूं, तो कल उसको बोलोगे, हे स्वामी, नमस्तू, नमस्तू, अत्र, बोलोगे क्या? क्यों बिचार अब बाल तो उपाड़ रहा है? तो तुमको बोला जाएगा कि महराज है, तुम एक बर्स भी उपास करो, तो तुम्हारा जब पारणा होगा, तो बोलेंगे, हे स्वामी, नमस्तू, बोलेंगे क्या? ये माता जी, बोलेंगे क्या? नहीं, इसका मतलब, तुम्हारा सारा उपास बृत किस में चला गया? नमस्तू और बंदामी किसको होती है? साधना को, समझे में आ रहा? स्राबक के पास कोई साधना नहीं है, कोई डाउट? कॉश्चन? परश्चन? समझे आ गया? जो डाउट था, वो दूर हो गया? साधू में और गरिस्ट में कितना अंतर है? तुम कुछ भी कर लो, लोग तुमको नमस्तू नहीं बोलेंगे? बोलेंगे क्या? चंदू? क्यों नहीं बोलेंगे? कितना भी तुम आत्मा की बाते कर लो, कितना भी समयसार पढ़ लो, कितने भी शुद्धात्मा की अन्भूती कर लो, लोग तुमको नमस्तू नहीं बोलेंगे? बोल दोगे क्या? नहीं दबाद में साध बोल देते हों. कितना भी सुद्धो पयोग की बाते कर लेना, कितना भी धर्म की बाते कर लेना, तपस्या कर लेना, त्याग कर लेना, ये दस दिन के उपास भी कर लेना, तो भी पारणा वाले दिन, कोई तुमारी नवदा भक्ती नहीं करेगा. करेगा क्यों? क्यों नहीं कर रहे हमने भी तो उपास किये न क्योंकि आप क्या है असयमी क्या है और असयमियों की पूजा जेंदर्सन में नहीं होती है क्लियर हो आए हाँ या ना बोलो इत्म लो बिशे समझ आ रहा है तुम हमसे भी जादा तबस्या कर लो और मेरे पास आके भी बैठ जाओ तो नमस्तु किसको बोलेंगे उसको क्यों नहीं बोल रहे है बुस्रावक है ग्रस्त है समझा है उसके पादप्रक्षलन करोगे क्या उसकी आरती उतारोगे क्या उसको अर्ग चड़ाओगे का उद्ध कचंदने तंदले पूश्पे बोलोगे क्या नहीं बोल गया तो तुम्हारा दर्जा मुनियों से बड़ा कभी हो शकता है क्या कितना भी तत्व चिंतन कर लीजिए कितने भी आत्मा की बाते कर लीजिए यदि आप असयमी हैं तो वह आपकी साधना नहीं है किलिया नहीं हो रहा कोई डाउट हो तो बोलो नहीं तुम बिद्वान तो यह से हो कि तुमको हर्ची जाता है डाउट पैद ही नहीं होता है अब देखना है अरिहंत कौन होते हैं करम से पढ़ेंगे लोग बोलते हैं जैन धर्म का हम कौनसा ग्रंथ पढ़ें कि हमको शुरू से ज्यान ये पढ़ो तो शुरू से चलेगा यसा कोई ग्रंथ नहीं है लेकिन जो मैं पढ़ा रहा हूँ इसको लिखने वाला हूँ एक बुक लिखने वाला हूँ जो सारे देश मेंजैनों को जैन प्रतिभा मामी भोपाल झाल को भोपाल